नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है 24 JULY 2020 और 24 JULY 2020 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको सारे दिन का पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस व्यक्ति को बिहार में कोविड नाइन्टीन का क्लिनिकल एक्सपर्ट बनाया गया है? तो कोविड नाइन्टीन का क्लिनिकल एक्सपर्ट बनाए गए हैं दोस्तों डॉक्टर दीपेंद्र कुमार राय, ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और दोस्तों डॉक्टर दीपेंद्र कुमार राय एम्स के पल्मोनरी विभाग के हेड हैं और ये बिहार के पहले ऐसे डॉक्टर हैं जिन्हें कोविड नाइन्टीन का एक्सपर्ट बनाया गया है। और भारत सरकार के स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्रालय ने इन्हें यह जिम्मेदारी दी है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ट्रांसफर से पहले किस अधिकारी को हर घर नल का जल और गली नाली पक्कीकरण निश्चय योजना के तहत कार्य पूरा करने होने का सर्टिफिकेट देना होगा? तो यह दिया गया है वीडियो के द्वारा यह सर्टिफिकेट दिया जाएगा, बी ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। और दोस्तों अगर कोई वीडियो का ट्रांसफर होता है तो पहले से जहां वो कार्यरत थे तो उस एरिया में दोस्तों हर घर नल का जल और गली नली पक्कीकरण निश्चय योजना के तहत जो कार्य हो रहे हैं उसके पूरा होने का सर्टिफिकेट देना होगा, तभी उनका ट्रांसफर हो सकेगा, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और बिहार में अब हर घर नल का जल और गली नली पक्कीकरण निश्चय योजना वार्डों में पूर्ण हो, हो गई है, इसका प्रमाण पत्र देने के बाद ही प्रखंड विकास पदाधिकारी यानी बीडीओ अपने स्थानांतरण वाली जगह के लिए विरमित यानी कार्य विमुक्त किए जाएंगे। और इसे सुनिश्चित करने के लिए पंचायती राज विभाग ने सभी जिला अधिकारियों को निर्देश जारी किया है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में विधान परिषद यानी एमएलसी सुनील कुमार सिंह का कोरोना संक्रमण के कारण निधन हो गया है, तो वे किस जिला के निवासी थे? तो वे दरभंगा के थे, ठीक है। और इनका हाल ही में कोरोना संक्रमण के कारण निधन हो गया है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और वे भाजपा दल के नेता थे तथा दरभंगा क्षेत्र से ही एमएलसी थे, ठीक है। आप दोस्तों नाम आया दरभंगा का, तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा दरभंगा जिला, ठीक है, ब्लू कलर का जो एरिया है। अब देखिए दरभंगा जिला और किस किस जिला से सटा हुआ है, तो देखिए सीतामढ़ी है, मधुबनी है, उसके बाद सहरसा है, खगड़िया है, समस्तीपुर है और मुजफ्फरपुर है, ठीक है। अब दोस्तों चलिए दरभंगा के बारे में कुछ जान लेते हैं।
तो दोस्तों दरभंगा जिला का स्थापना 1875 में हुआ है। दरभंगा एक जिला के साथ साथ प्रमंडलीय मुख्यालय भी है, यानी दरभंगा एक जिला के साथ साथ प्रमंडल भी है। और दरभंगा प्रमंडल के अंतर्गत तीन जिला आता है, ठीक है, दरभंगा, मधुबनी और समस्तीपुर। दरभंगा सोलहवीं सदी में स्थापित दरभंगा राज की राजधानी थी। और दरभंगा का प्रमुख उद्योग जो है दोस्तों ये कागज मिल, चीनी मिल, जूट और हथकरघा उद्योग है। और यहाँ का प्रमुख नदी कमला और बलान है। यहाँ का प्रमुख फसल धान और मखाना है। और दरभंगा में जो प्रमुख मिट्टी पाया जाता है वो जलोढ़ मिट्टी पाया जाता है। अशोक पेपर मिल्स दरभंगा में है। कुशेश्वर पक्षी विहार दरभंगा में है, जिसका स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। और ये BPSC हाल ही में BPSC पैंसठवीं में क्वेश्चन आया था यह। मिथिला संस्कृति शोध संस्थान दरभंगा में है और मखाना अनुसंधान केंद्र दरभंगा में है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, हाल ही में किस व्यक्ति को बिहार लोक सेवा आयोग BPSC का सदस्य चुना गया है, ठीक है। तो BPSC के चार सदस्य हाल ही में चुने गए थे और एक और सदस्य के रूप में चुने गए हैं जिनका नाम है शोभेंद्र कुमार चौधरी। बी ऑप्शन इनका सही हो गया इसका। और शोभेंद्र कुमार चौधरी रिटायर आईएएस अधिकारी हैं, ठीक है, और इनको BPSC का सदस्य चुना गया है। और इनके अलावा कुछ दिन पहले चार और सदस्य चुने गए थे BPSC के, जो हैं इम्तियाज अहमद करीमी, जो कि बिहार प्रशासनिक सेवा के अधिकारी व उर्दू निदेशालय के निदेशक हैं। और उसके बाद डॉक्टर अशोक कुमार वर्मा शर्मा, ठीक है, ये वाणिज्य कर विभाग के सेवानिवृत्त अपर आयुक्त हैं। और दीप्ति सॉरी ये दीप्ति कुमारी हो जाएगा यहाँ पे, दीप्ति कुमारी ये पटना विश्वविद्यालय के राजनीतिक शास्त्र विभाग की प्रोफेसर हैं। और डॉक्टर अरुण कुमार भगत ये महात्मा गांधी केंद्रीय विश्वविद्यालय के मीडिया अध्ययन विभाग के अध्यक्ष हैं। और इन सभी को BPSC यानी बिहार लोक सेवा आयोग का सदस्य चुना गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में बिहार में डांसर व कोरियोग्राफर एसोसिएशन का गठन किया गया है, इसके अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसके अध्यक्ष बने हैं अनिल राज, ये ऑप्शन इसका सही हो गया। और संस्था के सचिव के रूप में अभिजीत मनीष को चुना गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में बिहार के किस रेल मंडल के चार स्टेशन पर कोरोना से बचाव के लिए मेडिकल कियोस्क खोले जाएंगे? तो दानापुर मंडल, ठीक है, दानापुर मंडल के चार स्टेशन पे मेडिकल कियोस्क को खोला जाएगा, ये ऑप्शन इसका सही हो गया। और दोस्तों पहले चरण चरण में दानापुर मंडल के चार स्टेशन जो कि है Patna junction, Rajendra Nagar terminal, Patna city और पाटलिपुत्र जंक्शन पे मेडिकल कियोस्क को खोले जाएंगे, जहाँ पे कोरोना से बचाव के लिए सभी उपकरण उपलब्ध रहेंगे, ठीक है, यात्रियों के लिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में पटना एयरपोर्ट से आठ नए फ्लाइट का परिचालन शुरू किया गया है, तो अब एक दिन में पटना एयरपोर्ट से कितने विमानों का परिचालन होने लगा है? तो एक दिन में पटना एयरपोर्ट से कुल अंठावन विमानों का परिचालन हो रहा है, सी ऑप्शन हो, सही हो गया इसका।
और पटना एयरपोर्ट का नाम दोस्तों जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। बिहार के बिहटा में वायुसेना का हवाई अड्डा है। बिहार के गया में भी एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। 12 नवंबर 2002 को श्रीलंका का एयरलाइंस का विमान उतरने के साथ ही गया एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का दर्जा मिला था। बिहार के दरभंगा जिला में भी एक एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है। इसके अलावा बिहार के मुजफ्फरपुर, भागलपुर, गोपालगंज में भी हवाई पट्टी है, लेकिन यहाँ विमान का परिचालन नहीं होता है, ठीक है। तो दोस्तों ये था इसका करंट अफेयर्स। चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला प्रश्न था, बिहार के लोगों की औसत आयु में कितना वृद्धि हुआ है? तो दो माह का वृद्धि हुआ है, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और कल का दूसरा प्रश्न, राज्य के कमजोर बच्चों को स्वस्थ रखने के लिए किस विभाग के द्वारा कंगारू मदर केयर ट्रेनिंग की शुरुआत की जाएगी? तो ये समाज कल्याण विभाग के द्वारा, ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। तो कल के प्रश्न का सही उत्तर हो गया बी और सी, ठीक है। आज का रिवीजन का प्रश्न है, बिहार में कहाँ पर केंद्रीय संग्रहण स्टेशन, जिसको भूकंप शोध केंद्र भी कहा गया है, तो बिहार में कहाँ पर केंद्रीय संग्रहण स्टेशन का निर्माण किया जा रहा है? और आज का दूसरा प्रश्न है, हाल ही में राज्यसभा के 45 नवनिर्वाचित सांसद 22 जुलाई 2020 को शपथ लिए हैं, तो इनमें बिहार के कितने लोगों को चुना गया है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो खबरी एप्लीकेशन पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे प्रतिदिन शाम में इस वीडियो का ऑडियो अपलोड किया जाता है, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। और अभी तक आपने खबरी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, या वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है और वहाँ पे आपको लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट खबरी एप्लीकेशन पे HAMARA BIHAR चैनल पे जा सकते हैं। और बहुत ही अच्छा ऑडियो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, वहाँ पे आपको ढेर सारा जीके जीएस करंट अफेयर्स का ऑडियो वर्जन मिल जाएगा, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। और साथ ही आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR डॉट सी ए, वहाँ पे भी करंट अफेयर्स के नए नए पोस्ट डाले जाते हैं। और दोस्तों टेलीग्राम पे अब क्विज भी स्टार्ट हो गया है पिछले कुछ दिनों से। और सुबह में दोस्तों दस क्वेश्चन BIHAR GK से दिया जाता है और शाम में दस क्वेश्चन BIHAR करंट अफेयर्स और पाँच क्वेश्चन या दस क्वेश्चन राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर का करंट अफेयर्स का दिया जाता है। और दोस्तों जो टेलीग्राम पे क्विज करा जा रहा है उसका समय सी, कोई समय सीमा नहीं है, मैं क्वेश्चन डाल दूंगा, आपको जब इच्छा करे, जब आपको समय मिले आप क्विज कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों वहाँ पे चार ऑप्शन दिया जाता है और जो भी सही आंसर होगा, ठीक है, वो ग्रीन कलर का हो जाएगा क्लिक करते ही, ठीक है। और उसमें एक बल्ब टाइप का, किसी किसी क्वेश्चन में बल्ब टाइप का आइकन बनेगा, तो वो उस आइकन पे क्लिक करने पे दोस्तों उस क्वेश्चन से रिलेटेड जो फैक्ट होगा वो आप देख सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं, ठीक है।
तो क्विज आप लोग ज़रूर ज्वाइन कीजिए, ठीक है, प्रतिदिन यह कराया जा रहा है। और उसके बाद दोस्तों ये बाढ़ क्षेत्र में होने के कारण यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का अभी ये नहीं है, समय नहीं है कुछ, कभी भी लाइट नहीं रहती है, कभी आ जाती है, ठीक है, तो कंटिन्यू लाइट नहीं रह पाती, जिस कारण वीडियो बनाने में थोड़ा दिक्कत हो रहा है। तो हो सकता है कभी वीडियो के टाइमिंग शेड्यूल में चेंजेज हो, ठीक है, तो कभी लेट से वीडियो अपलोड हो, तो चिंता नहीं करना है, लेकिन वीडियो अपलोड जरूर होगा, ठीक है। इसके लिए आप निफिक्र रहिए और आप लोग अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। ऑल द बेस्ट, हमारी तरफ से आप सभी को शुभकामनाएं। और घर में रहिए, कोरोना से सेफ रहिए और पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।